बिहारी बोलता है कि हम बिहारी हैं, बंगाली बोलता है कि हम बंगाली हैं, और दूसरे पर्दिश में जाने से लोग बोलता है कि हम ये हैं, सब अपने अपने राज का पूझ दाते हैं, तो हम यहीं कहना चाहेंगे, जब हम जारखंडी हैं, तो हम अपने को जारखंडी ही कह और जार्खन में दूसरे भासा को क्यों हम लाने देंगे। हम जार्खन्डी हैं, इसलिए जार्खन में तो आपना जार्खन कैस होना चाहिए। इसलिए मैं तो इसका विरूत करता हूँ। मैं बिशब्ध अम्रिज जैका। अभी मैं फिलहाल रांची हेटक्वाटर में ही हूँ। और तब भी यही पर सेवा रहा थू। और सेवा के छेतर तो पड़ा होने के चलते मैं हमेशा बाहर ही रहता हूँ। इस छेतर माने के पहले मैं शुदूर ग्रामी छेतर में था। जहां 19 वरस तक में सिवा दिया। अभी जो जहरकेंड और विहार में भासा को लेकर विबाद चल रहा है। उसका रास्ता क्या है। आप इसके बारे में कुछ बताईगी। दीखे, सम्मन में तो मैं बहुत सारे नेताव से बात किया। किया और अभी बी करता हूं। जैसे अब है हैं बत्मान परतिय में जब आप देखेंगे, तो सब जगां इसका बिरूस किया जा रहा है। बिहारी बोलता है कि हुछ भाइर्ने , बंगाली बोलता है युन बढ़ता है। सब अपने अराज का बूल दाते हैं, तो हम यहीं कहना चाहेंगे, जब हम जारखन्डी हैं, तो हम अपने को जारखन्डी ही कहेंगे, और जारखन्ड में दूसरे भासा को क्यों हम लाने देंगे, जैसे दूसरे लोग काते हम बिहारी हैं, तो इसे हम बुलते हम जारखन्डी सोच समाज करके काम करें अन्य था आग जो अभी लगने वाला है अलग चुकी है बोलेंगे हो सकता आगे जाने के बाद भड़क भी सकता है इसलिए मैं तो यही कहना चाहूंगा कि बत्वान सरकार जो है इस पर कहनता के साथ सूथ मिचार करें सरकार के कारियों से स्वामी जी आप कितने संतुष्ठ है उससे तो कहा जा तो राज सरकार अच्छा ही काम कर रहा है राज सरकार के कार्श में सचमुत के संतुष्ठ तो हूं लेकिन इसे बढ़कर क्या उत कुछ काम करना है अब इसे इस करके जैसे बिरुजगारी हुआ और चीज हुआ इस पर तो सरकार को कदम उठाना चाहिए जैसे आभी मुद्धा ये भी रहा गया जैसे चेशी का हुआ चाहो जगा तो लोग उजाड़े जा रहे हैं लोग रोना पितना कर रहे हैं तो सरकार इनको बसाने के लिए कुछ तो स्टुष्ठ तो एड़रह थे जो उस पर मैं ज्यादा कंचार्चा नहीं करना चाहता है वसलिए सभी लोग उससे वाकिप हाँ और सभी लोग जानते हैं कि बर्तिस खत्यान में क्या है और बर्तिस खत्यान को ले करके क्या उल्गुलान किया जा रहा है अपने राजिस जुड़ी हर ताजा ख़बरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले